Hey guys, welcome to Source Point, this is Rishika. आज अभी हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं विजन आइस की PT 365, जो कि हमारे Extended स्टडी मटेरियल है। जून से लेकर अगस्त तक की जो भी यहाँ पे शॉर्ट न्यूज़ है उसे हम UPSC प्रीलिम्स 2020 के लिए देख रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा ENVIRONMENT सेक्शन चल रहा था। ENVIRONMENT में काफ़ी टॉपिक कंप्लीट हो चुकी है, ये आपका पार्ट 4 है। तो इससे पहले जितने भी पार्ट्स आए हैं उसको प्लीज़ देख लीजिए, या तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आप देख सकते हो या फिर आई बटन पर मैं यहाँ पे लगा दूँगी, यहाँ से आप लोग जो है क्लिक करके देख सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि आज हमें देखना क्या है। कंजर्वेशन एंड बायोडाइवर्सिटी की टॉपिक से स्टार्ट करना है। तो कंजर्वेशन इनिशिएटिव क्या-क्या लिया जा रहा है जिससे कि हम लोग अपने कंट्री में बायोडाइवर्सिटी को, इकोसिस्टम को कंजर्व कर सके। नेक्स्ट हम लोग सेंट्रल जू अथॉरिटी के बारे में देखेंगे जिसको फिर से बनाया गया है। एंड नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे जो एग्जॉटिक एनिमल ट्रेड है उसके कुछ न्यू रूल्स आए हैं कि कैसे इसको रेगुलेट करना है। And next is human elephant conflict management best practices देखेंगे। फिर कुछ सुखना रिवर के बारे में देखेंगे जिसको कि वेटलैंड डिक्लेयर किया गया है। महाराष्ट्र को यहाँ पे फर्स्ट इंडियन स्टेट डिक्लेयर किया गया है जिसमें कि स्टेट मैंग्रोव ट्री है जिसको कि एक सिंबल ऑफ कंजर्वेशन कहा गया है। तो काफ़ी टॉपिक यहाँ पे इंटरेस्टिंग होने वाली है और साथ ही इंपॉर्टेंट भी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जितना भी टाइम लगता है हम इस सारे टॉपिक्स को कंप्लीट करते हैं। तो आज या नहीं तो कल में ये आपकी ENVIRONMENT की भी लेसन कंप्लीट हो जाएगी। मैं कोशिश करती हूँ कि आज यहाँ पे जितने भी टॉपिक है कंप्लीट करूँ। कल हम लोग मिसलेनियस की जो टॉपिक है उसे हम लोग देख लेंगे। फिर नेक्स्ट कौन से यहाँ पे टॉपिक को स्टार्ट करना है ये आप लोग कमेंट बॉक्स में प्लीज़ सजेस्ट कीजिएगा। जितना ज़्यादा आप लोग कमेंट करोगे, जो टॉपिक को ज़्यादा प्रेफरेंस दोगे उसी टॉपिक को मैं नेक्स्ट यहाँ पे पुटअप करूँगी। चाहे पॉलिटी या फिर इकॉनमी, आईआर, सोशल इशूज़, आप क्या चाहते हो प्लीज़ आप लोग कमेंट कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी आज की लेसन। सो स्टार्ट करते हैं कंजर्वेशन एंड बायोडाइवर्सिटी में फर्स्ट टॉपिक के साथ जो कि है हमारा कंजर्वेशन इस इनिशिएटिव। तो इसके अंदर सबसे पहले देखें कि फिर से यहाँ पे सेंट्रल जू अथॉरिटी का कंस्ट्रक्शन हुआ है, इसको फिर से कंस्टिट्यूट किया गया है, फिर से बनाया गया है, तो इसके बारे में देखते हैं। Recently ministry of ENVIRONMENT forest and climate change के द्वारा यहाँ पे रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया है सेंट्रल जू अथॉरिटी। तो ये सबसे पहले पूछा जा सकता है कि कॉन्स्टिट्यूट किसके द्वारा किया जाता है, तो यहाँ पे ministry of ENVIRONMENT forest and climate change है, जिसमें कि कुछ एक्सपर्ट्स को रखा गया है, यानी कि कैसे यहाँ पे आपका प्लानिंग किया जाएगा, कुछ आर्किटेक्चर यहाँ पे डिज़ाइन की जाएगी, वो भी किसकी, तो school of planning and architecture Delhi और एक मॉलिक्यूलर जो बायोलॉजिस्ट है उनको यहाँ पे रखा गया है, कुछ एक्सपर्ट्स है जो कि सेंट्रल जू अथॉरिटी में इनको लाया गया है। अब यहाँ पे क्या है कि ये जो कॉन्सिस्ट किया गया है union ministry of ENVIRONMENT forest and climate change के तहत, ये इसके चेयरपर्सन होंगे, साथ ही इसके अलावा 10 मेंबर और होंगे और एक मेंबर सेक्रेटरी होंगे। ये जो आपका सेंट्रल जू अथॉरिटी है इसको स्टैट्यूटरी बॉडी का दर्जा दिया गया है। कहने का मतलब है कि कानून के द्वारा इसको बनाया गया है। और कानून कौन सा है यहाँ पे, तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 यहाँ पे कानून है, जो कि यहाँ पे किसके अंडर में आता है, तो डायरेक्टली यहाँ पे ministry of ENVIRONMENT forest and climate change के अंदर आता है। तो ये तो देख लिए इसके कुछ फैक्ट्स एंड फिगर। अब देखते हैं कि इसका फंक्शन क्या है।
तो फ़ंक्शन सबसे पहले है कि यहाँ पे जो जू होते हैं उसको एवेल्युएट करना है और उसके फंक्शनिंग को एसेस करना है। साथ ही यहाँ पे जो डी रिकॉग्नाइज जू है जिसको कि ज़्यादातर रिकॉग्नाइज नहीं किया गया तो उसको देखना है और साथ ही साथ जितने भी री रिकॉग्नाइज है और जो डी रिकॉग्नाइज जू है इन दोनों को मैनेज करके चलना है, इन दोनों को यहाँ पे मेंटेन करना है और रेगुलेट करना है। साथ ही जो इंडेंजर्ड स्पीसीज़ है उनको आइडेंटिफाई करना है, क्यों? क्योंकि उनकी जो पॉपुलेशन है उनको बढ़ाने के लिए। साथ ही यहाँ पे जो एक्विजिशन, एक्सचेंज और जो लोनिंग ऑफ एनिमल्स होता है ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए उसको भी कोऑर्डिनेट करना है। जैसे समटाइम्स आप देखते हो कि जो ब्रीडिंग के लिए कुछ एनिमल्स का आ, क्या होता है कि उनके लिए फेवरेबल इन्वायरमेंट नहीं होता है या फिर उनके लिए कुछ पर्याप्त मात्रा में पॉपुलेशन नहीं होते हैं, तो उनकी पॉपुलेशन को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए जो है ना इस तरीके से लोकेशन भी एक्सचेंज किया जाता है। तो वो सारा काम किसके अंदर आता है? तो सेंट्रल जू अथॉरिटी के अंदर आता है। यहाँ पे और क्या है कि टेक्निकल और अदर असिस्टेंस जो है जो जू को प्रोवाइड किया जाता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखी जाएगी। यानी कि ओवरऑल आप ये समझिए कि जो जू आप लोग घूमने जाते हो उसमें एक से छोटी से बड़ी चीज़ जो आप देखते हो कि आपको इंटर करना है उसकी टिकट का व्यवस्था, साथ ही साथ आप अंदर जाते हो जू पूरा घूमते हो, उसमें बहुत सारे एनिमल्स, बहुत सारे स्पीसीज़ ऐसे देखने को मिलता है जो इंडेंजर्ड कैटेगरी के भी होते हैं। वहाँ पर आप जो है खाते भी हो, पीते भी हो, घूमते भी हो, तो हर एक चीज़ देखते हो कि बहुत अच्छे से मैनेज किया जाता है, साफ़ सफाई का भी ध्यान रखा जाता है, उसको सही तरीके से रेगुलेट किया जाता है। किसी एनिमल्स की अगर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो उनके सामने जो है कूलर वगैरह, फ़ैन वगैरह लगाया जाता है, अगर ठंड होते हैं तो उनको उस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाता है। तो ईच एंड एवरी चीज़ जो है, ईच एंड एवरी पॉइंट जो है वो यहाँ पे सेंट्रल जू अथॉरिटी के अंदर आता है। किस मिनिस्ट्री के अंदर है? तो ministry of environment, forest and climate change. साथ ही साथ ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, कौन से कानून के तहत बनाया गया? तो वाइल्ड लाइफ फॉरेस्ट एक्ट 1972 के तहत। फाइन। अब आते हैं नेक्स्ट कि एग्जॉटिक जो एनिमल ट्रेड है उसको रेगुलेट करने के लिए नया रूल्स बनाया गया है। तो है क्या? Ministry of environment, forest and climate change के द्वारा अगेन एक यहाँ पे एडवाइजरी इशू किया गया है कि प्रोसेस कि क्या यहाँ पे जो एग्जॉटिक लाइफ स्पीसीज इंडिया में है उसकी इंपोर्टिंग और उसकी पोजेसिंग के लिए क्या प्रोसेस है उसको देखना। सबसे पहले ये वर्ड का मीनिंग समझने का कोशिश कीजिए कि एग्जॉटिक एनिमल कहने का क्या मतलब है, एग्जॉटिक जो एग्जॉटिक जो लाइव स्पीसीज है इसका कहने का क्या मतलब है। इसके अंदर आपके दोनों आते हैं, सिर्फ एनिमल्स ही नहीं है, इसमें आपको प्लांट भी देखने को मिलेंगे जो कि अपने सोर्स से यानी कि जो ओरिजिनल उनका हैबिटाट है उनसे उनको हटाकर एक नया जगह पे रख दिया जाता है। क्यों? क्योंकि ह्यूमन इंटरवेंशन बहुत ज़्यादा है। मान लीजिए कि ऐसा तो होता ही है, आप लोग भी देखे होंगे अपने लोकल एरिया में या फिर ऐसा कई बार देखने को मिलता है कि बहुत सारे ऐसे स्पीसीज़ होते हैं जैसे राइनोसेरस भी होते हैं कि उसमें उस तरीके के जू में या फिर वो जहाँ पे भी रहते हैं ना वहाँ पे ह्यूमन इंटरवेंशन बहुत ज़्यादा होता है, जिनके कारण जो आप मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट देखते हो वो बढ़ते जाता है और अल्टीमेटली जो खतरा होता है वो ह्यूमन बीइंग के जान के लिए भी होता है और एनिमल की जान के लिए भी होता है। तो एनिमल को और ज़्यादा सेफ रखने के लिए क्या किया जाता है कि उनके जो ओरिजिनल हैबिटाट है जहाँ पे उन्होंने जन्म लिया, जहाँ पे वो रह रहे हैं, उनसे उनको हटा के एक सेफ जगह रखा जाता है। तो उस तरीके के स्पेसीज़ को क्या कहते हैं हम लोग? एग्जॉटिक लाइव स्पेसीज़ कहते हैं। कुछ न्यू रूल्स में क्या न्यू रूल्स लाया गया है? न्यू रूल्स में ये है कि जो भी इस तरीके के एनिमल्स और बर्ड के जो भी ओनर है ना, उनको यहाँ पे स्टॉक के साथ जो कि चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन होते हैं हर एक स्टेट के, उनके साथ रजिस्टर कराना होगा। आज के डेट में करेंटली क्या है कि directorate general of foreign trade है जो कि इसके ट्रेड को यहाँ पे देखते हैं। वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट जो है उनके द्वारा यहाँ पे इस तरीके के स्पीसीज़ का इन्वेंट्री को प्रिपेयर किया जाएगा और उनके पास राइट है कि वो यहाँ पे जो भी फैसिलिटी है इस तरीके के ट्रेडर्स का उसको इंस्पेक्ट करे। यानी कि इस तरीके के स्पीशीज़ को, जैसे कि ट्रेड होता है ना, हम लोग बात कर रहे थे एशियाटिक चीता का, तो एशियाटिक चीता के बारे में ध्यान रखना है आप लोग को कि वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। क्रिटिकली इंडेंजर्ड कहने का क्या मतलब है, कोई भी स्पेसीज अगर क्रिटिकली इंडेंजर्ड है यानी कि उनकी नंबर ऑफ स्पेसीज ओनली 250 रही है या फिर इससे भी लेस देन है, तो ये सिर्फ आपको एशियाटिक चीता ईरान में देखने को मिलेगा। अब हमारे इंडिया के द्वारा वो मांगा जा रहा था कि थोड़ा सा एशियाटिक चीता जो है ना एक दो वो हमारे कंट्री में भी रीलोकेट कर दे, बट ईरान ने देने से मना कर दिया क्योंकि इनकी पॉपुलेशन और भी और भी ज़्यादा कम है। तो इसलिए ऐसे आप देखते हो कि बहुत सारे रीलोकेट करते, तो फिर हम लोग अफ्रीकन चीता को रीलोकेट कर रहे हैं और अफ्रीकन चीता हम लोग साउथ अफ्रीका से मंगवा रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया कि उनका एक ओरिजिनल हैबिटाट था जो कि साउथ अफ्रीका में रह रहे हैं, लेकिन उनको हम लोग इंडिया में रीलोकेट कर रहे हैं, तो वो हो गया एक्सॉटिक लाइफ स्पीसीज, ठीक है। एक्सॉटिक लाइफ स्पीसीज आप देखोगे कि इसमें एनिमल जो है उनको अपेंडिक्स अपेंडाइसिस वन, सेकंड और थर्ड में रखा गया है, जो कि साइट्स में। साइट्स में टोटल जो अपेंडाइसिस है वो थ्री होते हैं। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में टोटल जो होते हैं उसमें आपको स्केड्यूल फाइव देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये आपका कैटेगरी ही होता है कि किस तरीके के प्लांट को कैसे रखना है, किस तरीके के एनिमल को कहाँ रखना है, तो वो इनका अपना अपना कैटेगरी है। साइट्स क्या है, साइट्स ये स्पेशल आपका एक कन्वेंशन देखने को मिलेगा जो कि काम करते हैं इंडेंजर्ड स्पीसीज़ के लिए। कोई भी वाइल्ड फौना या फ्लोरा हो, एनिमल हो, fauna means animal, flora means flower, तो कोई भी यहाँ पे आपका जो है प्लांट हो, एनिमल हो, उनके इंटरनेशनल ट्रेड को यहाँ पे देखने के लिए जो है ये कन्वेंशन बनाया गया है। तो इसमें क्या है ना कि आपका कुछ स्पीसीज़ को जो कि यहाँ पे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर है उनको यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया, यानी कि एक्सॉटिक लाइफ स्पीसीज़ आप मेनली देखोगे कि कहाँ पे इंक्लूड किया जाता है, तो इसको साइट्स के अपेंडाइसिस में इंक्लूड किया गया है, लेकिन इसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में इंक्लूड नहीं किया गया, तो ये भी ध्यान रखना है। साइट्स क्या है, साइट्स एक लीगली बाइंडिंग इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जिसमें कि हम लोग प्लांट और एनिमल को प्रोटेक्ट करते हैं। तो लीगली बाइंडिंग है कहने का मतलब है कि साइट्स में जितने भी मेंबर स्टेट है ना उनको साइट्स का जो भी रूल्स रेगुलेशन है उनको फॉलो करना ही होगा अपने कंट्री में, तो ये होता है लीगली बाइंडिंग, फाइन। अब आते हैं next, human elephant conflict management best practices. तो ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट आप लोग देखते हो कि बहुत सारे ऐसे हाथियाँ होते हैं जो कि हमारे कॉलोनी में घुस आते हैं, कुछ सिटीज़ में घुस आते हैं, टाउन में घुस आते हैं, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलता है। केरल वाला इशू आप लोग देख सकते हो कि कैसे जो पाइनएप्पल के अंदर बम रख के वो लोग जो है खाने के लिए दे दिए थे एलिफेंट को, और ये एक तरीके का कॉन्फ्लिक्ट निकल कर आ गया था जिससे कि डेथ हो गया था। कहा जा रहा था कि वो प्रेग्नेंट एलिफेंट थी, जिससे कि एलिफेंट और उनके अंदर जो बच्चा था दोनों की डेथ हो गई। तो ये काफ़ी आप लोगों को देखने को मिलता है कि ऐसे तब होते हैं जब वो हाथियाँ जो है अपने जगह से निकल कर या तो हमारे लोकल लोकेशन में आ जाते या फिर जो है लोगों की कुछ शरारती होती है, बदमाशी होती है जो कि इस तरीके का प्रैंक करते हैं। तो जो भी है, लेकिन है तो ये ह्यूमन एनिमल ह्यूमन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, तो इस तरीके का बेस्ट प्रैक्टिसेस आपको देखने को मिलेगा कि कैसे इसको मैनेज किया जाएगा। ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट की अगर बात करें तो बहुत सारे फैक्टर्स देखने को मिलता है, जैसे कि हाथियों की डेंसिटी बहुत ज़्यादा है या फिर उस जगह पे ह्यूमन की डेंसिटी ज़्यादा है, नेचुरल रिसोर्स अवेलेबिलिटी ज़्यादा है या फिर फॉरेस्ट कवर का एक्सटेंट ज़्यादा है। कोई भी रीज़न हो सकता है इस कॉन्फ्लिक्ट का। इंडिया में आप देखोगे कि मोर देन सिक्सटी परसेंट से भी ज़्यादा एशियन एलिफेंट है और इसकी आई यू सी एन स्टेटस अगर आप देखोगे तो ये इंडेंजर्ड है, यानी कि यहाँ पे इंडेंजर्ड है और यहाँ पे कर्नाटक के साथ जिसमें कि highest number of wild animal है, सबसे ज़्यादा जो एनिमल की आ, नंबर है वो आपको कर्नाटक में ही देखने को मिलेगा। इनिशिएटिव क्या क्या लिया जा रहा है आज तक, तो इनिशिएटिव जो लिया जा रहा है वो ministry of environment forest and climate change के द्वारा लिया गया। सबसे पहला है कि सुरक्षा। सुरक्षा ये क्या है, एक नेशनल पोर्टल है जिसमें कि रियल टाइम इन्फॉर्मेशन यहाँ पे रहेगा और रियल टाइम बेसिस पे, रियल टाइम कहने का मतलब है कि मान लीजिए कि यहाँ पे कोई भी एनिमल का, अगर कोई भी एलिफेंट का जो है ह्यूमन इंटरवेंशन के कारण डेथ होता है, कोई भी इंसान अगर एनिमल को, एलिफेंट को मार दे तो ये रियल टाइम जिस समय मारा है उसी समय जो है ये पोर्टल में ऑनलाइन जो है इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा मिनिस्ट्री को। तो ये है सुरक्षा। तो सुरक्षा कभी पूछ लिया जाए तो इसको ध्यान रखना है कि ये है क्या। साथ ही इससे क्या होगा कि डेटा कलेक्शन करने में हेल्प होगा। मिनिस्ट्री के पास जो है डेटा रहेगा कि हाँ एक दिन में कितने हाथियों की मौत हो रही है, किस जगह पे हो रही है, कैसे हो रही है, किस कारण से हो रही है, ये सारी चीज़ें इस पोर्टल में देखने को मिलेगा। साथ ही इससे क्या हो पाएगा कि एक अच्छा खासा जो है ना फ्यूचर में ना हो, क्योंकि आज अगर मान लीजिए कि एक दिन में कितने हाथियों की जान चली गई तो पचास हाथियों की जान चली गई, आपके दस जो है कर्नाटक में चली गई, दस आपको केरल में चली गई, दस आपके बिहार में चली गई, दस आपके झारखंड में चली गई, इस तरीके का देखने को मिलेगा। तो इससे क्या होता है कि सरकार को एक आइडिया लग जाता है कि ओके ठीक है, क्या रीज़न है जो कि इस तरीके के एलिफेंट का जान जान जा रहा है, कैसे जान जा रहा है, तो इसके लिए एक अच्छा सा स्ट्रैटेजी बनाएंगे, है कि नहीं। प्रॉब्लम जब आपको देखने को मिल जाता है, जब आपके पास डेटा रहता है, आप समझ जाते हो, एनालाइज कर लेते हो, तो उसी के बेसिस में आप नेक्स्ट प्लान बना पाते हो। तो यही चीज़ है, इस तरीके का पोर्टल लाने का बस एक ही मकसद है कि यहाँ पे पता चल पाए कि हाँ नेक्स्ट स्टेप कैसे लेना है, कैसे एलिफेंट को सेव करना है, कैसे ये एलिफेंट और एनिमल जो ह्यूमन बीइंग जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको यहाँ पे कम करना है। फाइन। अब आते हैं नेक्स्ट, ये है सुखना लेक, जिसको कि यहाँ पे वेटलैंड डिक्लेयर किया गया है। तो सबसे पहले ये सुखना लेक है कहाँ? सुखना लेक जो है वो चंडीगढ़ में है और चंडीगढ़ के जो वेटलैंड अथॉरिटी है उनके द्वारा ये नोटिफिकेशन इशू किया गया कि सुखना लेक को डिक्लेयर किया जाए वेटलैंड। अब ये ठीक है, वेटलैंड तो डिक्लेयर कर देंगे भाई, लेकिन ये बताओ कि वेटलैंड जो डिक्लेयर किया जाएगा ये किस कानून के तहत ये किया जाएगा? कोई भी काम हमारे कंट्री में एवं ही नहीं होता है, हर एक चीज़ कानून के तहत होता है। तो वेटलैंड जो हमारे यहाँ डिक्लेयर किया जाता है, हमारे यहाँ एक बाकायदा बहुत अच्छा रूल है जिसको कहते हैं कि wetland conservation and management rule 2017, जिसमें कि जितने भी स्टेट में आप वेटलैंड देखते हो वो इसी कानून के तहत जो है हमारे कंट्री में इंक्लूड किया जाता है। तो हो गया ये इंक्लूड, लेकिन अब हमें क्या एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है कि सुखना लेक है क्या, इसके बारे में ईच एंड एवरी पॉइंट। तो सुखना लेक है मैन मेड लेक, यानी कि दो तरीके का होता है, एक तो नेचुरली बन जाए लेक।
और दूसरा आपको मैन मेड भी देखने को मिलेगा, जो कि हमारे जैसे लोगों के द्वारा एक आर्टिफिशियल लेक बना दिया जाता है। तो इसका जो यहाँ पे निर्माण हुआ था वो 1958 में हुआ था। शिवालिक हिल जो है उसके फुट हिल में है और साथ ही साथ पहले जो ये लेक था इसको लिविंग एंटिटी या फिर लीगल पर्सन का भी दर्जा दे दिया गया है। अब हमारे कंट्री में आपको देखने को मिलेगा कि बहुत सारे ऐसे लेक्स है, बहुत सारे ऐसे रिवर है जिसको लीगल एंटिटी दिया जाता है। इसका मतलब क्या होता है? लीगल पर्सन का यहाँ पे हकदार देने का मतलब ये होता है कि आप जो है ना एक ह्यूमन बींग को जैसे ट्रीट करते हो कि ह्यूमन बींग के पास फंडामेंटल राइट है अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन, और किस पार्ट में है तो पार्ट थर्ड में। तो जिस तरीके से हमारे ह्यूमन बींग को being a citizens of India हमें इस तरीके का अधिकार मिला हुआ है कि अगर हमारे अधिकार का वायलेशन होता है तो उसके अगेंस्ट में हम लोग जो है ना सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जा सकते हैं। लेकिन लेक्स तो खुद उठ के जाएगा नहीं, लेकिन हाँ उस लेक्स को जो है ना जैसे कोई झील हो गए, पॉन्ड्स हो गए या फिर कोई रिवर हो गई, तो ये नदियाँ वगैरह जो है इनके इनके इनसे आप लोग दुर्व्यवहार नहीं कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि घर का कचरा लाए और यहीं पे रिवर में बगल में लेक है उसी में डंप कर दिए, केले खाए वहीं फेंक के चले गए। अब ऐसा आप करोगे ना तो आपके ऊपर जुर्माना लगेगा, आपको फिर जो है यहाँ फ़ाइन भरना पड़ेगा। तो ये सारा काम होता है, यानी कि एक फंडामेंटल राइट प्रोवाइड कर दिया जाता है। एक लीगल पर्सन कैसे होते हैं हम लोग, उसी तरीके से लेक्स को भी लीगल पर्सन कर दिया जाता है। और ये करने के पीछे एक फंडा है कि जो कंजर्व करना, यानी कि ऐसा नहीं है एक अवेयरनेस जनरेट करना कि आप जैसे समझते हो कि बस ये तो लेक है, इसमें तो पानी ही है, क्या हो जाएगा अगर कचरा फेंक देंगे तो। तो ये सारी जो एक कॉमन थिंकिंग है ना लोगों की, इसको दूर करना है और हमारे INVIRONMENT को स्वच्छ और कंजर्व करने के लिए इस तरीके का जो है प्रोविज़न लाया गया है। एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे आप देखोगे कि सारे उन उस कंट्री के सारे रिवर को लीगल एंटिटी का दर्जा दे दिया गया है। आप लोगों को पता है वो कंट्री कौन सी है? तो वो कंट्री है बांग्लादेश। बांग्लादेश में जितने भी रिवर्स हैं ना, सबको उन्होंने अपने यहाँ पे लीगल पर्सन और लीगल एंटिटी का, लिविंग एंटिटी का दर्जा दे दिया है। ठीक है, तो आप लोग समझ सकते हो, याद रखना सिर्फ एक ही कंट्री ऐसी है। और कुछ लिस्ट ऑफ वेटलैंड अगर इंडिया में देखें, जो कि ये जो डेवलप होती है वेटलैंड जैसा, तो जो भी रामसर कन्वेंशन के अंदर डिफाइन किया गया उसी के बेसिस में हम लोग अपने कंट्री में जो वेटलैंड है उसको इसमें इंक्लूड करते हैं। रामसर कन्वेंशन एक कन्वेंशन है जो कि 1972 में रामसर, जो कि एक ईरान की सिटी है, वहाँ पर ये कन्वेंशन निकल कर आया था। और ये सिर्फ ओनली कन्वेंशन है जिसमें कि हर एक कंट्री के जो भी वेटलैंड है उसको कंजर्व किया जाता है। वेटलैंड रूल्स अगर 2017 देखें तो इसको नोटिफाई किया जाता है किसके तहत, तो मैं बोली कि हर एक कानून के तहत होता है। तो ये कानून जो ये रूल्स निकल कर आया है ये आपका ENVIRONMENT प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत आया है, जिसमें कि वेटलैंड को हम लोग अपने कंट्री में प्रोटेक्ट करते हैं। वेटलैंड को जो नोटिफाई किया जाता है, यानी कि कौन बोलेगा कि हाँ ये जो वेटलैंड है, सुखना लेक है, ये वेटलैंड है, तो इसको बोलने का अधिकार जो है सेंट्रल गवर्नमेंट को भी है और चंडीगढ़ के, हालांकि ये यूनियन टेरिटरी है तो स्टेट गवर्नमेंट को भी है, यूनियन टेरिटरी के एडमिनिस्ट्रेशन को भी है। तो हर किसी को अपने क्षेत्र में जो भी वेटलैंड है उसको नोटिफाई करने का अधिकार है। यहाँ पे स्टेट और यूनियन टेरिटरी को ये पावर दिया गया है कि वो प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज़ को वॉच करते रहे, यानी कि जो जो यहाँ पे एक्टिविटीज़ है कि वेटलैंड के चारों ओर आपको नहीं करना है, गंदगी नहीं फैलानी है, वहाँ पे आपको भीड़ नहीं लगाना है, ट्रैफिक नहीं करना है, तो ये सारी जो यहाँ पे प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज़ है तो इसको यहाँ पे स्टेट और यूनियन टेरिटरीज़ को ये कहा गया है कि वो वॉचफुल रह सकते हैं।
नेक्स्ट आते हैं महाराष्ट्र जो है वो फर्स्ट इंडियन स्टेट बन गया है जिनके द्वारा मैंग्रोव ट्री को एक सिंबल ऑफ कंजर्वेशन का दर्जा दिया गया है। तो अब ये है क्या डिटेल में देखते हैं। रिसेंटली यहाँ पे कौन सा मैंग्रोव एप्पल है या फिर इसका नाम आप देख सकते हो, साइंटिफिक नेम है सोनेरेटिया अल्बा, एक एवरग्रीन मैंग्रोव स्पीसीज है जो कि महाराष्ट्र के कोस्ट लाइन में पाया जाता है और इसको स्टेट मैंग्रोव ट्रीज जैसा जो है इसको अप्रूव किया गया है। तो ये अगर हम लोग देखें तो जो न्यूली फॉर्म्ड मड फ्लैट जो होते हैं, जो आप मड वाला फ्लैट देखते हो तो उसमें ये ग्रो होता है और इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जिससे कि जो लैंड इरोजन नहीं हो पाता। लैंड इरोजन कहने का मतलब है कि ज़मीन में जो भी आपका मिट्टी है ना वो एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पाते, क्योंकि मैंग्रोव ट्री कहने का क्या मतलब होता है, मैंग्रोव ट्री की जड़ें इतनी मजबूत होती है कि हर चीज़ ये होल्ड करके रखता है। ये तो आपके धरती के नीचे तो होता ही है, साथ ही साथ ऊपर भी देखने को मिलेगा जो कि एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो इस तरीके का जो मैंग्रोव स्पीसीज़ की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो वेस्ट कोस्ट तक ही कन्फाइन है और कुछ जो आपको देखने को मिलेगा वो उड़ीसा तक है। मैंग्रोव इकोसिस्टम की अगर बात करें तो ये टेरेस्ट्रियल फॉरेस्ट और जो एक्वेटिक मैरीन इकोसिस्टम है इसके बीच में एक इंटरफेस देखने को मिलेगा। साथ ही साथ ही यहाँ पे सॉल्ट टॉलरेंट जो वेजिटेशन है ये भी यहाँ पे होता है, जिससे कि जो रिवर है, एस्चुरी है, इस रीजन का जो ग्रो होता है इसमें आपको देखने को मिलेगा। रिसेंटली अगर हम लोग देखें तो United Nation Economic ENVIRONMENT Programme के द्वारा जो कि यूएनईपी का नायरोबी कन्वेंशन है, इसमें एक गाइडलाइन यहाँ पे डेवलप किया गया है मैंग्रोव इकोसिस्टम रिस्टोरेशन के ऊपर, यानी कि जो मैंग्रोव हमारे यहाँ बर्बाद होते जा रहा है उसको फिर से रिस्टोर करना है, वो भी वेस्टर्न इंडियन ओशन रीजन में। इस तरीके से आप लोग देखिए कि हमारे ये सदर्न पेनिनसुला है, प्लीज़ हर्ट मत होइएगा। तो यहाँ पे आपका महाराष्ट्र है, ठीक है, ये तो ऐसे गुजरात हो गया, फिर उसके बाद महाराष्ट्र वाला एरिया आता है और वे ये हमारा वेस्टर्न कोस्ट है, ये हमारा ईस्टर्न कोस्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे जो महाराष्ट्र वाला रीजन है यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये वेस्टर्न इंडियन ओशन को जो है यहाँ पे जितने भी मैंग्रोव मैंग्रोव इकोसिस्टम है उसको रीस्टोर करना है। इस गाइडलाइन का एम यही है कि हमारे यहाँ जितने भी मैंग्रोव्स बर्बाद हो रहे, डिग्रेड हो रहे हैं, तो उसको रीस्टोर करना है और साथ ही साथ जो है रिकवरी के लिए भी यहाँ पे सपोर्ट प्रोवाइड करना है, जिससे कि हम लोग कोविड नाइन्टीन का जो इम्पैक्ट देख रहे हैं ना उससे रिकवरी के लिए भी यहाँ पे जो है सपोर्ट प्रोवाइड करना है। नायरोबी कन्वेंशन क्या है ये भी देख लीजिए, अगेन इंपॉर्टेंट है ये। तो इसका एम है कि जो वेस्टर्न इंडियन ओशन रीजन है ना उसको यहाँ पे प्रमोट करना है, वो भी हेल्दी रिवर्स, कोस्ट और ओशन के साथ। लेकिन फिलहाल इस कन्वेंशन का इंडिया पार्ट नहीं है, जो कि एक आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट बात बन चुका है, क्योंकि बात किया जा रहा है हमारे यहाँ पे मैंग्रोव ट्रीज़ के लिए और वेस्टर्न कोस्ट को रिवाइव करने के लिए, रिस्टोर करने के लिए, लेकिन हम लोग अभी तक नैरोबी कन्वेंशन का जो है पार्ट नहीं है। तो इतनी बातें ध्यान रखनी है। अब आते हैं नेक्स्ट जो कि है forest and conservation sites in India. तो इंडिया का फर्स्ट लाइकन पार्क बनाया गया है, ये कहाँ पे है, दो तीन पॉइंट्स आपको याद रखना है। फर्स्ट लाइकन पार्क है, ये कहाँ है, तो कुमायूं मुनस्यारी एरिया जो कि उत्तराखंड में है। इसको जो डेवलप किया जा रहा है वो इसमें एक ही मुद्दा है कि जो लाइकन होते हैं ना उसको कंजर्व करना है, प्रोटेक्ट करना है और कल्टीवेट करना है। साथ ही लोगों में ये जो लोकल लोग होते हैं ना उनके इंपॉर्टेंस के लिए अवेयर करना है उनको। लाइकन होता क्या है, लाइकन की अगर हम लोग बात करें तो एक कंपोजिट ऑर्गेनिजम्स है जो कि एल्गी में या फिर साइनोबैक्टीरिया जो कि लिविंग आप लोग देखोगे कि कहाँ रहते हैं तो फंजाई वगैरह में ये रहते हैं, उससे ये आपका अकर होता है। जैसे कोई भी आप लोग देखे होंगे कि पौधे है या फिर इसकी स्टेम है, इसमें जो है ना ग्रीन कलर का आपका एल्गी फॉर्म होता है, उसके ऊपर आपको जो है लाइकिन देखने को मिलेगा, यानी कि हल लाइट कलर का होता है ये, आ, कैसे बताऊँ, लाइट ग्रीन कलर का दिखेगा या फिर आपको येलोइश कलर का दिखेगा, तो वो इसको लाइकिन कहते हैं। ये एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप यहाँ पे शो करता है एल्गा, एल्गी और फंजाई के बीच में। यहाँ पे क्या है ना कि यहाँ पे लाइकेंस को क्लियर एयर की ज़रूरत होती है, साफ़ हवा की ज़रूरत होती है, जिससे कि वो और ज़्यादा ग्रो कर सके। तो ये ध्यान रखना है, उत्तराखंड है जिसमें कि इंडिया का फर्स्ट लाइकन पार्क आपको देखने को मिलेगा। सेकंड है कि गंगोत्री नेशनल पार्क है, ये कहाँ है? तो अगेन ये आपको उत्तराखंड में ही देखने को मिलेगा। गंगोत्री एक ग्लेशियर है जहाँ से हमारे रिवर गंगा का ओरिजिनेट होता है और इसी के अंदर गंगोत्री नेशनल पार्क आपका लोकेटेड है। टिपिकल ये हाई एल्टीट्यूड इकोसिस्टम है, यहाँ पे ट्रांस हिमालय एलिमेंट से आपको इन्फ्लुएंस होते हुए दिखेगा, दो, दोनों तरीके से फिजिकल और बायोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक। रिसेंट अगर हम लोग देखें तो उत्तराखंड में ये अलाउ किया गया है फॉरेस्ट लैंड ट्रांसफ़र, वो भी कहाँ, तो गंगोत्री नेशनल पार्क में। आ, वो भी किस लिए, तो यहाँ पे डेवलपमेंट ऑफ रोड, जिससे कि यहाँ पे I T B P का जो पर्सनल है वो चाइना के जो बॉर्डर है ना उससे वो मूवमेंट कर सके। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। उत्तराखंड के द्वारा इस फॉरेस्ट लैंड ट्रांसफ़र को अलाउ किया गया है, जिसमें कि I T B P के जो इंडो टिबेटन जो बॉर्डर पर्सनल होते हैं उनको यहाँ पे चाइना के बॉर्डर में जो है उनको मूवमेंट करने में आसानी हो। नेक्स्ट आते हैं जोनल मास्टर प्लान, जो कि यहाँ पे भागीरथी इको सेंसिटिव जोन के लिए है। अगेन ये कहाँ है, तो उत्तराखंड में अप्रूव किया गया है। भागीरथी इको सेंसिटिव जोन है जो कि आपका गाँवमुख से उत्तरकाशी में है और इसको 2012 में ही नोटिफाई किया गया था। उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा इसको मैंडेट किया गया है कि यहाँ पे जोनल मास्टर प्लान बनाया जाए। अब जोनल मास्टर प्लान होता क्या है? जोनल मास्टर प्लान ये वाटरशेड अप्रोच के ऊपर बेस्ड है। इसमें गवर्नेंस देखने को मिलता है, जो फॉरेस्ट वाला एरिया है, वाइल्ड लाइफ वाला एरिया है, वाटरशेड मैनेजमेंट है, इरिगेशन कैसे करना है, एनर्जी, टूरिज्म है, इन सब के बारे में यहाँ पे बात किया जाता है। बेटर तरीके से गवर्नेंस हो, बेटर प्रैक्टिस हो, बेटर यहाँ पे रेगुलेशन हो, मॉनिटर हो, ये सारे काम पे, ये सारे बात पे काम किया जाता है। अगर हम लोग बात करें इको सेंसिटिव जोन, तो इको सेंसिटिव जोन कोई भी प्रोटेक्टेड एरिया है, जैसे कि नेशनल पार्क हो गया, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, तो इनके चारों ओर जो होता है ना थोड़े से डिस्टेंस में ये इको सेंसिटिव जोन जो है यहाँ पे आपका डिक्लेयर किया जाता है। और ये जो प्रोविज़न आपका रखा गया है ये ENVIRONMENT प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत जो है इको सेंसिटिव जोन देखने को मिलेगा, जिसमें कि कुछ रूल्स बनाए जाते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे first snow leopard conservation centre है, तो ये भी आपका उत्तराखंड में ही हुआ है। अब तक जितने भी न्यूज़ पढ़े हम लोग सब उत्तराखंड में हैं। कंजर्वेशन सेंटर्स जो है उत्तराखंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा बनाया जाएगा और इसमें यूनाइटेड नेशन जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है यूएनईपी के साथ यहाँ पे, और जो प्रोजेक्ट यहाँ पे है जिसके थ्रू स्नो लेपर्ड को कंजर्व करना है वो है यहाँ पे सिक्योर हिमालय। आईयूसीएन अगर स्टेटस देखें स्नो लेपर्ड का तो ये है वल्नरेबल।
अब आते हैं नेक्स्ट शिवालिक फॉरेस्ट। तो शिवालिक फॉरेस्ट जो है ये यूपी में, यूपी के द्वारा यहाँ पे प्रपोजल है कि कैसे शिवालिक फॉरेस्ट को जो है टाइगर रिजर्व्स में ये कन्वर्ट करें। तो शिवालिक फॉरेस्ट अगर देखें तो यहाँ पे नदर्न टिप ऑफ यूपी है और शिवालिक जो रेंज है उसके फुट हिल में है, यानी कि इस तरीके का शिवालिक हिल है तो यहाँ पे फुट हिल में देखने को मिलेगा ये शिवालिक फॉरेस्ट है। यहाँ पे फोर स्टेट कनेक्ट होते हैं, जैसे हिमाचल प्रदेश भी है, उत्तराखंड भी है, हरियाणा भी है और यूपी भी है। आज के डेट में अगर देखें तो यूपी और साथ ही साथ यूपी में जो है आपको थ्री टाइगर रिजर्व्स ऑलरेडी देखने को मिलेंगे। एक अमनगढ़ टाइगर रिजर्व है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व है और दुधवा टाइगर रिजर्व है। फोर टाइगर टाइगर रिजर्व्स यहाँ पे बनाने की बात की जा रही है शिवालिक फॉरेस्ट को। अब आते हैं नेक्स्ट पैम्पन रिजर्व फॉरेस्ट। तो सैटेलाइट डेटा जो है उनके द्वारा ये पॉइंट किया गया है। अलार्मिंग सिचुएशन है कि पैम्पन जो रिजर्व फॉरेस्ट है उसके अंदर डिफॉरेस्टेशन रेट बहुत बढ़ गया है, यानी कि पेड़ों की कटाई बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ते जा रही है। तो ये चीज़ यहाँ पे आपका अलार्म किया गया है, अलार्मिंग है, वार्मिंग है। तो यहाँ पे अगर हम लोग पैम्पन फॉरेस्ट रिजर्व की बात करें, रिजर्व फॉरेस्ट की बात करें तो ये एक नेस्टिंग हैबिटाट है, यानी कि यहाँ पे जो हॉर्नबिल स्पेसीज होते हैं, तीन तरीके के हॉर्नबिल है, एक ग्रेट हॉर्नबिल है, रेथेड हॉर्नबिल है, ओरिएंटेड पेड हॉर्नबिल है। तो ये तीन तरीके के जो हॉर्नबिल है यानी कि बर्ड है, उनकी एक नेस्टिंग हैबिटाट है कहाँ पे, तो पैम्पन रिजर्व फॉरेस्ट में। पैम्पन रिजर्व फॉरेस्ट की बात करूँ तो कहाँ लोकेटेड है ये, तो ईस्ट में आपको देखने को मिलेगा कि ईटानगर ईटानगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। वहीं अगर वेस्ट की बात करें तो ये पक्की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कि आपका अरुणाचल प्रदेश में है, तो ये भी ध्यान रखना है। जो ये पैम्पन रिजर्व फॉरेस्ट है ये आपका अरुणाचल प्रदेश की बात की जा रही है। हॉर्नबिल, हॉर्नबिल अगर बात करें तो ये एक फॉरेस्ट इंजीनियर भी इनको कहा जाता है और फार्मर्स ऑफ फॉरेस्ट भी कहा जाता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कि कैसे यहाँ पे जो सीड्स है ट्रॉपिकल ट्रीज़ का उसको डिस्पर्स किया जाता है। इंडिया में अगर हम आपको मैं बताऊँ तो नाइन तरीके के हॉर्नबिल स्पेसीज हैं, जो कि यहाँ पे इससे चार जो है ना वो वेस्टर्न घाट में पाए जाते हैं और कुछ तो आपको देखने को मिलेगा कि अरुणाचल प्रदेश में है और साथ ही कुछ आसाम में भी है, तो नॉर्थ ईस्ट रीजन में भी देखने को मिलेगा और साथ ही फोर जो है वो वेस्टर्न घाट में। तो total nine species of hornbill है वो हमारे इंडिया में पाया जाता है। अब आते हैं देखते हैं डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क। तो कमेटी जो कि यहाँ पे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा बनाया गया था, क्योंकि अभी हम लोग देखे थे कि एक ऑयल लीकेज हुआ था और असम में, डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क है कहाँ, ये असम में है। यहाँ पे क्या हुआ था कि फायर जो ब्रेकआउट है वो देखने को मिला था, बहुत मास नंबर में डैमेज हुआ था। इसके अगल बगल जो कि मगोरी मोटापंग वेटलैंड है और डिब्रू सैखोवा जो नेशनल पार्क है इसमें बहुत ज़्यादा जो है डैमेज देखने को मिला था। तो एक एक करके देखते हैं। पहले है मगोरी मटोपो मोटापंग वेटलैंड। तो ये जो मगोरी मोटापंग वेटलैंड है एक स्पॉट नोन है किसके लिए, तो एवियन और एक्वेटिक स्पीशीज़ के लिए, जो कि इस यहाँ पे यानी कि जो ऑयल वेल था जहाँ पे आग लग गया था और बहुत ज़्यादा मासिव मैसिव नंबर पे ब्लास्ट हुआ था, तो यहाँ पे इसके जो साउथ में आपको देखने को मिलेगा कि बहुत ही स्पॉट नोन है एवियन और एक्वेटिक स्पीशीज़ के लिए, वो भी मागोरी मोटापंग वेटलैंड में। डिब्रू सैखोवा अगर नेशनल पार्क की बात करें तो एक बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है, साथ ही साथ ये बायोस्फीयर रिजर्व्स भी है और दो किलोमीटर नॉर्थ में देखने को मिलेगा। तो ये भी इंसिडेंट्स याद रखना है, कुछ बातें भी ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है यहाँ पे नागरहोल नेशनल पार्क। तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा जो है यहाँ पे जो एक मॉनिटरिंग मैकेनिज्म है जो कि रखा गया है आपका नागरहोल नेशनल पार्क में, जिसको कि यहाँ पे राजीव गांधी नेशनल पार्क भी कहा जाता है कि बेटर तरीके से कंप्लाइंस कर सके जो फॉरेस्ट लॉज है। और यहाँ पे जो रोड किलिंग बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि इस तरीके के नेशनल पार्क में आप देखोगे कि व्हीकल्स भी चलते हैं और जानवर भी यहाँ पे चलते हैं, तो समटाइम्स क्या होता है कि उनका जो टहलने का जगह है और इसमें व्हीकल्स आते हैं तो अगेन जो है यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स की जान चली जाती है। तो इस तरीके से रोड किलिंग जो होता है उसको यहाँ पे मैनेज करना है। जो नागरहोल नेशनल पार्क है ये कहाँ है? तो कर्नाटक में है, वो भी मैसूर डिस्ट्रिक्ट में। नागरहोल रिवर है जो कि इस पार्क से होकर गुजरती है और फिर बाद में ये काबिनी रिवर है उससे ज्वाइन हो जाता है और ये एक बाउंड्री फॉर्म करता है जो कि नागरहोल और बांदीपुर का है। बांदीपुर, मुदुमलाई और वयनाड जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये एडजेसेंट है किसका? तो नागरहोल नेशनल पार्क का। अब आगे आते हैं एक और टाइगर रिजर्व्स के बारे में देखते हैं। ये है पेरियार टाइगर रिजर्व्स। तो पेरियार टाइगर रिजर्व्स कहाँ है? तो ये केरल में है, ये इडुक्की वाले डिस्ट्रिक्ट में है, कोट्टयम के डिस्ट्रिक्ट में है। साथ ही साथ ये जो कार्डेमम हिल है और जो पंडम पंडलम हिल है उसी में सिचुएटेड होते हुए दिखेगा, उसी में आपको देखने को मिलेगा। मेजर पोर्शन जो इस रिजर्व का है इसमें कुछ रिवर जो पेरियार रिवर है उसके कैचमेंट में है और साथ ही साथ यहाँ पे रिवर पंबा भी है। स्पीसीज अगर देखें कि जो पेरियार टाइगर रिजर्व में कौन कौन से है तो एशियन एलिफेंट अगेन यहाँ पे भी देखने को मिलेगा, जो अभी हम लोग एनिमल ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट देख रहे थे तो एशियन एलिफेंट आपका केरल में भी है। बंगाल टाइगर भी है यहाँ पे, इंडियन बिजॉन है, सांबार डियर है, इंडियन वाइल्ड डॉग है, बार्किंग डियर है और स्मूथ कोटेड ओटर है। तो ये सब याद रखना है कहाँ है, तो पेरियार टाइगर रिजर्व्स में। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक जो कि है सिक्स मास एक्सटिंक्शन। तो ये है क्या? रिसर्च रिसेंट अभी रिसर्च हुआ है जिसमें कि ये सजेस्ट किया गया है कि जो six marks six mass extinction है वो मोस्ट सीरियस इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम है जिसको कि हम लोग काउंटर करने वाले हैं। तो ये जो मास एक्सटिंक्शन है इसका क्या मतलब है? मास एक्सटिंक्शन का मतलब है कि इंक्रीज़ होना, यानी कि एक्सटिंक्शन, यानी कि जो ख़त्म हो रहा है जो स्पीसीज़ की प्रजाति है वो जब विलुप्त हो रही है तो उसकी यहाँ पे डिग्री इंक्रीज़ होना, और जब अर्थ में जो है ना more than three quarter of the species जो है वो लॉस हो जाना, एकदम कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा अगर स्पीसीज़ का लॉस हो जाता है तो उसको हम लोग मास एक्सटिंक्शन कहते हैं। सो फार अगर अभी हम लोग देखें तो फाइव मास एक्सटिंक्शन तक हम लोग चल रहे थे इन लास्ट 450 मिलियन ईयर्स में, जहाँ पे बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ था। 70 टू 95 परसेंट जो स्पीसीज़ है, चाहे वो पौधे के हो, जानवर के हो या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के हो, वो यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे थे पहले, लेकिन आज के डेट में वो नहीं है। तो आप लोग समझ सकते हो कि फाइव मास एक्सटिंक्शन में कितना लार्ज नंबर पे हम लोग अपने यहाँ पे जो एक बहुत अच्छे प्लांट एनिमल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसको हम लोग खो चुके हैं। तो उसी का अब यहाँ पे और हाई रेट से देखने को मिलेगा कि डिस्ट्रक्शन होगा, एक्सटिंक्शन होगा, जो कि सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन में देखने को मिलेगा। तो ये क्यों होता है? ये कुछ इवेंट के कारण होता है, ठीक है। ऐसे कैसे कोई भी स्पीसीज आपके ख़त्म हो जाएंगे या फिर धरती से समाप्त हो जाएंगे या एकदम साफ हो जाएंगे, कैसे होंगे? कुछ तो हो रहा होगा इवेंट, कुछ तो रीज़न होगा। तो यहाँ पे क्या है कि वोल्केनिक इरप्शन होता है। वोल्केनिक इरप्शन होता है, एक सडन आपका लावा फूट के निकलता है अर्थ अर्थ।
एस्थेनोस्फेयर से। तो यहाँ से जब लावा निकलता है तो वो बहुत गर्म होता है, कुछ गैसेस भी निकलती है, तो ये सारे बहुत जहरीले होते हैं और लावा भी बहुत गर्म होता है। तो अगल बगल के जितने भी स्पेसीज होते हैं अगर उसकी चपेट में आ जाते हैं तो वो तो ऐसे ही मर जाते हैं। साथ ही जो ओशनिक ऑक्सीजन है उसका डिप्लीशन हो रहा है। कभी हम लोग देखते हैं कि उस ऑक्सीजन की मात्रा जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है ओशन में, कभी देखते हैं कि ऑक्सीजन की मात्रा बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो ये दोनों केस जो है ना मैराइन ऑर्गेनिजम्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होता है इससे और बहुत सारे स्पीसीज़ ऐसे ही मर जाते हैं। साथ ही कोलिजन देखने को मिलता है, एस्ट्रॉइड का, बहुत सारे एस्ट्रॉइड का कोलिजन होता है, इससे भी बहुत सारे जो स्पीसीज़ है वो एक्सटिंक्ट होते हैं। तो ये सारा कुछ रीज़न है जिसके कारण हम लोग देख रहे हैं कि ऐसे इतने लार्ज नंबर पे जो है हमारे यहाँ प्लांट हो, एनिमल हो, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की जो यहाँ पे नंबर है वो एक्सटिंक्ट होते जा रही है। तो कुछ जो न्यू रिसर्च किया गया है उसके अकॉर्डिंग ये बताया गया है कि जो ये सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन है ये one of the most serious environmental threat है। यानी कि ये अब तक जो आप हम लोग देखते आए हैं जितना भी मास एक्सटिंक्शन हुआ है उससे सबसे ज़्यादा खतरनाक है ये। इसको यहाँ पे एंथ्रोपोसिनिक एक्सटिंक्शन कहा जा रहा है। कहा जा रहा है यानी कि हमारे जैसे ह्यूमन बीइंग के द्वारा ऐसा कुछ काम किया जा रहा है जिसके कारण जो है यहाँ पे स्पीसीज विलुप्त हो रहे हैं। तो ये जो एक्सटिंक्शन है ये ह्यूमन कॉस्ट भी है। अब तक जो मैं आपको रीज़न बताई थी ये तो सब नेचुरल था, लेकिन सिक्स्थ में क्या यहाँ पे यूनिक है कि एंथ्रोपोजेनिक यहाँ पे आपका एक्टिविटीज़ है, हमारे जैसे ह्यूमन बीइंग के द्वारा कुछ ऐसा काम किया जा रहा है जिसके कारण ये सारे स्पीसीज़ की जो पॉपुलेशन है वो कहीं ना कहीं अब डेंजर में है। 400 जो वर्टिब्रेट स्पीसीज़ है वो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं लास्ट सेंचुरी में और एक्सटिंक्शन जो है वो यहाँ पे 10,000 ईयर्स में भी देखने को मिलेगा, जो कि नॉर्मल कोर्स ऑफ एवोल्यूशन है। साथ ही साथ मोर पेंडेमिक है और ज़्यादा पेंडेमिक होने वाला है अगर हम लोग इसी तरीके से जितने भी स्पीसीज़ है उनके रहने की जगह को बर्बाद करेंगे और वाइल्ड लाइफ को ट्रेड करते रहेंगे तो और भी ज़्यादा पेंडेमिक आने की चांसेस है। अभी जैसे आप लोग कोरोना वायरस के कारण पेंडेमिक देख रहे हो, एक समय ऐसा आएगा कि हमारे स्पीसीज़ में ना जानवर होंगे ना पौधे होंगे, तो फिर हम लोग कैसे सर्वाइव करेंगे, है कि नहीं। तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है कि सजेस्ट किया जा रहा है कि कंप्लीट बैन करना है, यानी कि जो वाइल्ड लाइफ ट्रेड होता है, जानवरों की जो ट्रेड होती है उसको यहाँ पे व्यापार जो है उसको एकदम कंप्लीट बैन करना है, बिल्कुल भी रोकना है, ऐसा काम करना ही नहीं है, ये चीज़ यहाँ पे सजेस्ट किया गया है। फाइन। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा सकता है कि सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन के बारे में कि यहाँ पे नया क्या है या फिर इसका मतलब क्या है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। कुछ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। हैंजिनबर्ग क्राइसिस है, तो ये है क्या? अर्थ के द्वारा यहाँ पे आप देखोगे कि अर्थ में बहुत सारे जो स्पेशल डाइवर्सिटी है उसकी लॉस देखने को मिल रही है और ये लास्ट हम लोग जो है थ्री लाख थ्री मिलियन आप देखोगे कि यहाँ पे ईयर्स अगो है। और ये इवेंट से क्यों हो रहा है, तो लास्ट लॉन्ग लास्टिंग जो ओजोन डिप्लीशन है, जो ओजोन है जिसकी फॉर्मूला यहाँ पे ओ थ्री है, तो ओजोन लेयर आपको स्ट्रेटोस्फेरिक देख, में देखने को मिलेगा लेयर में। तो यहाँ पे जो ओजोन डिप्लीट हो रहा है यानी कि ओजोन में होल बढ़ते जा रहे हैं, इससे क्या हो रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो सन का अल्ट्रावायलेट रेज है जो कि यहाँ पे ओजोन लेयर के कारण धरती तक नहीं पहुँच पाता था, लेकिन अब होल हो रहा है तो उस होल से यहाँ पे अल्ट्रावायलेट जो रेज है वो धरती तक पहुँच रहा है, जिसके कारण जो है हमारे ह्यूमन अर्थ या फिर वाइल्ड लाइफ स्पीसीज़ या फिर प्लांट पौधे किसी भी स्पीसीज़ को जो है यहाँ पे हार्मफुल हो रहा है। तो ये एक प्रॉब्लम है जिसको कि यहाँ पे क्या कहा गया है, तो हंजिनबर्ग क्राइसिस कहा गया है।
अब यहाँ पे बिग फाइव मास एक्सटिंक्शन बताया गया है कि अभी तो हम लोग सिक्स देखने वाले हैं ना, लेकिन इससे पहले जो फाइव हो चुका है उसके बारे में बताया जा रहा है। पहला जो है यहाँ पे जिसमें कि 85 परसेंट तक सारे स्पीसीज जिसमें कि मेराइन वर्टी इनवर्टिब्रेट्स भी है, वो सब यहाँ पे विलुप्त हो गए। सेकंड मास एक्सटिंक्शन में अगर देखें तो 75 परसेंट तक थे। थर्ड मास एक्सटिंक्शन में देखें तो ये सबसे लार्जेस्ट था, जिसमें कि 95 परसेंट तक सारे स्पीसीज जो है ख़त्म हो चुके थे। यानी कि सबसे बड़ा अब तक का कौन है तो यहाँ पे आपका थर्ड है। फोर्थ में 80 परसेंट है और फिफ्थ में 76 परसेंट है। तो इस तरीके से आपको ध्यान भी रखना है, क्वेश्चंस कैसे भी आ सकते हैं। अब कुछ फ्लोरा एंड फौना देख लेते हैं जो कि न्यूज़ में थे और ये इनका नाम भी बहुत विचित्र होता है, तो आप लोग अपने हिसाब से उसको याद रख सकते हैं। पहले देखते हैं गोल्डन टाइगर। अब इनको यहाँ पे काजी 106 एफ कहा जा रहा है। ये इंडिया का मात्र एक गोल्डन टाइगर है, ठीक है, जो कि कहाँ पाया जाता है तो आसाम के काजीरंगा नेशनल पार्क में पाया जाता है। ये एक गोल्डन टाइगर है जिसको यहाँ पे टैबी टाइगर भी कहते हैं कहते हैं या फिर स्ट्रॉबेरी टाइगर भी कहते हैं। ये एक टाइगर है जिनकी यहाँ पे कलर वेरिएशन है, यानी कि जैसे जैसे रिसेसिव जीन होते जीन होता है, यानी कि जिन होता है जिनके कारण आप लोग देखो कि हमारे बॉडी में जिन होता है जिनके कारण जो है ये कलर भी आपको मिलता है, जो कलर मिलता है वो जिन के कारण ही मिलता है। साथ ही साथ जो कैरेक्टरिस्टिक है, जो आपका अपीयरेंस है, वो सब जिन के कारण होता है। तो येलो स्किन जो टाइगर का होता है वो यहाँ पे ऑक्टी जीन के द्वारा यहाँ पे आपका कंट्रोल किया जाता है। कहीं कहीं आपको ब्लैक स्ट्रिप देखने को मिलता है, येलो में पूरी तरीके से ब्लैक स्ट्रिप देखने को मिलता है। तो ये टैबी जिन के द्वारा होता है, इसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है। और जो यहाँ पे सपरेशन है किसी भी तरीके का जिन का, तो इससे कलर वेरिएशन देखने को मिलता है। तो अगर इस जिन में किसी भी तरीके का प्रॉब्लम हो गया तो कलर वेरिएशन होता है। तो इस तरीके से जिन में प्रॉब्लम होने के कारण जो है यहाँ पे गोल्डन कलर आ गया और टाइगर की कलर यहाँ पे गोल्डन है। फाइन, तो ये मैं लेमैन लैंग्वेज में बता रही हूँ जिससे कि आप लोग समझ सको। अब ये गोल्डन टाइगर जो है इसमें एक पेल गोल्डन कलर है, रेडिश स्ट्रिप है, ब्लैंडे है और ये black like in normal tiger जो है ना उसकी जगह पे जो है आपको देखने को मिलेगा। कंसर्न अगर देखें कि कंसर्न क्या है, अब आप लोग जानते ही हो कि टाइगर की जो स्किन है उसका ट्रेड बहुत लार्ज नंबर पे होता है, इसलिए टाइगर को जो है इतना लार्ज नंबर पे मारा भी जाता है, पोचिंग वगैरह भी बहुत होता है। तो एक रेयर स्किन टोन आपको देखने को मिल रहा है, कितना खूबसूरत खूबसूरत लगेगा कि आपका गोल्डन स्किन है उसके अंदर जो है रेड आपका एक पैचेस है, तो बहुत ज़्यादा ये बिकता है। तो यहाँ पे कंसर्न क्या है कि उनकी रेयर स्किन टोन जो है ये एक्सेसिव इन ब्रीडिंग के इन इन ब्रीडिंग का यहाँ पे एक कारण है। इन ब्रीडिंग कहने का मतलब है कि प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ पे आपका two alleles in an individual being identity by a identical by descent and uh, is normally the result of meeting related individual। यानी कि कहने का मतलब है कि यहाँ पे बहुत रेयर है, यानी कि तो पहले ये समझिए कि इन ब्रीडिंग का मतलब क्या होता है। इन ब्रीडिंग का मतलब होता है कि जैसे ये गोल्डन टाइगर है तो गोल्डन टाइगर का कोई भाई होगा या बहन होगा या बहन होगी या फिर इसके माता होंगे या पिता होंगे, किसी के भी साथ अपने ही फैमिली मेम्बर्स के साथ इसको मेट करा देना, जिससे कि आगे जो यहाँ पे जो भी बच्चे आए ना तो वो इन्हीं के जैसा होगा, यानी कि क्योंकि आप देखोगे कि ये सिर्फ एक ही ऐसा है हमारे इंडिया में और बहुत ही रेयर पॉपुलेशन है, तो इनका पॉपुलेशन ढूंढना थोड़ा मुश्किल है, जैसे कि इनको मेट कराया जाए जो कि आगे फिर जनरेशन जो बढ़े वो इन्हीं के जैसा हो। तो अगर इन्हीं के जैसा जो चाहिए, मतलब कि ऐसे ही गोल्डन कलर का इनका रेयर स्किन हो, तो उसके लिए क्या होता है कि अपने ही फैमिली मेम्बर्स के साथ जो है इनका मेट कराना होता है और उसके बाद जो है आ, उनकी पॉपुलेशन आगे बढ़ती है। तो सेम तरीके का जिन जो ट्रांसफ़र होता है उससे आइडेंटिकल स्कोप है कि आइडेंटिकल जो है वो ऐसे ही बच्चे भी आए, तो इसको इनब्रीडिंग कहते हैं। टाइगर्स रिसोर्ट जो है ये इनब्रीडिंग का, जब वो अपने पॉपुलेशन को almost islanded without connectivity to other landscape, यानी कि ऐसे जगह पे रहते हैं जो कि बिना दूसरे जगह कनेक्टिविटी के, तो ये मेनली इसलिए देखने को मिलता है कि बहुत जगह जो है उनका हैबिटेट लॉस हो जाता है या फिर उनका जो कॉरिडोर होता है जिसमें वो टहलते हैं वो डिस्ट्रक्ट हो जाता है। तो कुछ और भी टाइगर रिजर्व्स अगर हम लोग आसाम में देखें तो मान, मानस नेशनल पार्क है, ओरांग नेशनल पार्क है एंड नामेरी नेशनल पार्क है। अब आते हैं पेड कुकू में, तो wild life institute of India, Indian institute of remote sensing और डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, इनके द्वारा एक स्टडी स्टार्ट किया गया कि माइग्रेशन करने का, यानी कि ये जो पेड कुकू है इसको अफ्रीका से इंडिया में वापस लाया जाएगा और ये जो लाया जाएगा इसमें दो बर्ड्स हैं जो कि यहाँ पे सैटेलाइट ट्रांसमीटर्स के साथ इसको लाया जाएगा। ये फर्स्ट टाइम देखने को मिल रहा है कि कोई बर्ड स्पीसीज जो है उसको यहाँ पे समझने के लिए, यानी कि उनका क्लाइमेट पैटर्न को समझने के लिए, जैसे कि मानसून में चेंज होता है या फिर रेनफॉल इरेटिक हो जाता है समटाइम या फिर सीजनल फ्लक्चुएशंस होता है, उसको यहाँ पे पहले समझना है। और ये जो पेड कुकू की जो अराइवल है ये ट्रेडिशनल आप देखोगे कि मानसून जब आता है हमारे कंट्री में तो उसी के साथ ये आएगा और उसी के साथ ये आता है, ये यहाँ पे देखने को मिल रहा है। स्टडी जो यहाँ पे लार्ज प्रोजेक्ट में किया जा रहा है, जैसे कि Indian bio resource information network है जिसको कि यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा फंड किया जा रहा है, तो यहाँ पे इसका स्टडी हो रहा है। अब ये जो आई बी I N है, Indian bio resource information network, ये एक सिंगल पोर्टल डेटा है जो कि यहाँ पे इंडिया के बायो रिसोर्स के बारे में यहाँ पे आपको सारा डेटा देखने को मिलेगा, चाहे प्लांट हो, एनिमल हो, मेराइन हो, स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन हो या फिर माइक्रोबियल रिसोर्स हो। अब यहाँ पे पेड़ कुकू के बारे में देख लेते हैं, इनकी यहाँ पे साइंटिफिक नेम है, देख लीजिएगा। दो पॉपुलेशन है पेड़ कुकू का जो कि इंडिया में पाया जाता है, एक सदर्न पार्ट में पाया जाता है जहाँ पे उनका रेसिडेंट है, एक नॉर्थ और सेंट्रल सेंट्रल इंडिया में पाया जाता है जो कि माइग्रेटरी है, यानी कि दूसरे कंट्री से ये आते हैं। ये one of the few species है जो कि इंडिया में आते हैं, वो भी समर में। इसका जो आई you C N status है लिस्ट कंसर्न है, यानी कि इनके अच्छे खासे पॉपुलेशन है अभी, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट हम लोग कुछ अदर फ्लोरा एंड फौना जो कि न्यूज़ में है, एसेटिक लाइन, पोलर बियर, काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इन सबको हम लोग डिस्कस करेंगे। काफ़ी और भी बहुत ज़्यादा है तो इसलिए इसको अब हम लोग कल ही स्टार्ट करेंगे न्यू लेसन में। अभी आज आपका टाइम हो चुका है, तो आज के लिए बस इतनी। अगर आपको लेसन अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप लोग को आगे भी लेसन्स देखते रहनी है, क्योंकि डेली बेसिस पे आपकी यहाँ पे लेसन्स आएगी ही। और अगर आप लोग को लास्ट मोमेंट में भी अगर विजन आइज की टेस्ट सीरीज सॉल्व करनी है तो ज़रूर मुझे मेल कीजिए, क्योंकि आप लोग हमेशा पूछते रहते हो कि टेस्ट सीरीज़ का मैम क्या हुआ, टेस्ट सीरीज़ कैसे सॉल्व करें, कौन सी सॉल्व करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कमी आ रही है, समझ में नहीं आ रहा कैसे टेस्ट सीरीज़ सॉल्व करना चाहिए, क्वेश्चन को कैसे लगाने चाहिए। तो आप लोग को टिप्स एंड ट्रिक्स भी चाहिए तो वो भी आप लोग को वहीं पे मिलेगा। और क्वेश्चन को कैसे पढ़ना है, कैसे समझना है, कैसे आंसर निकालना है, कुछ ना कुछ तो आप लोग वहाँ से ज़रूर सीख के जाओगे। तो Rishika C S seven seven at the rate Gmail dot com में आप लोग मुझे मेल कर सकते हो, जिससे कि हमारा एक अलग सा ग्रुप है, उस ग्रुप में मैं आपको ऐड करूँगी। तो उसमें आप लोग को ट्वेंटी टेस्ट आपकी विजन आइज़ की कंप्लीट हो चुकी है, उसको एक बार सॉल्व कर लीजिए, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा। तो अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो तो ही आइएगा, अदरवाइज़ कोई ऐसी मैंडेटरी नहीं है। सो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.